नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल के अंदर। एमसीक्यू वीडियो की इस कड़ी के अंदर एक और नया एमसीक्यू वीडियो हम लेके आए हैं, COMMUNITY HEALTH OFFICER CHO exam के पॉइंट ऑफ व्यू में। और आज के हमारे इस, अ, एमसीक्यू वीडियो का टॉपिक है EPIDEMIOLOGY। तो इस वीडियो लेक्चर में हम EPIDEMIOLOGY का बेसिक इंट्रोडक्शन से हम पढ़ेंगे। अ, EPIDEMIOLOGY के अंदर डिफरेंट टाइप के टर्मिनोलॉजी और उससे संबंधित आने वाले MCQs या प्रीवियस पेपर्स के अंदर ये पूछे हुए MCQs है, उनको थोड़ा विद रैशनल जो है हम इन क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो आप सबसे गुजारिश कि आप अपना जो है, अ, इम्पोर्टेंट, अ, समय दे के इस सारे एमसीक्यू के आंसर पुट करें और, अ, अपने सही आंसर का पता लगाएं और अपने कंसेप्ट जो है उसको क्लियर करते हुए आगे बढ़ें। तो शुरू करते हैं एक नए टॉपिक के साथ में, और टॉपिक का नाम है EPIDEMIOLOGY। The analytical study where population is the unit of study is. Analytical study हम यहाँ पे कर रहे हैं और देखिएगा दो तरह का अलग-अलग टर्म है, आपको अभी इस टर्म पे फोकस करना है, एनालिटिकल स्टडी। और इसमें लिखा हुआ है एनालिटिकल स्टडी के अंदर जो पॉपुलेशन है, जो यूनिट है स्टडी का, वो कौन है? पॉपुलेशन है। Population is the unit of study. तो ये क्या कहलाएगा? Cross sectional study, ecological study, case control study, cohort study. चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। क्वेश्चन ने पूछा है एनालिटिकल स्टडी कर रहे हैं, जहां पे पॉपुलेशन जो है वो स्टडी की क्या है, यूनिट है। EPIDEMIOLOGY के अंदर तरह तरह की स्टडी आती है, उस स्टडी के अंदर दो मोटे मोटे इसके टाइप है, ऑब्जर्वेशनल और एक्सपेरिमेंटल। दो तरह की स्टडी होती है, एक ऑब्जर्वेशनल, ऑब्जर्वेशनल और दूसरी कौन सी होती है, एक्सपेरिमेंटल, एक्सपेरिमेंटल। ये दो तरह का स्टडी वहां पे चलता है, ऑब्जर्वेशनल और एक्सपेरिमेंटल। जो ऑब्जर्वेशनल स्टडी है वो दो तरह की होती है, है ना, जिसके अंदर एक डेस्क्रिप्टिव होती है और दूसरी एनालिटिकल होती है। ये दो तरह की होती है, एक होती है डेस्क्रिप्टिव, डेस्क्रिप्टिव और दूसरी होती है एनालिटिकल। ऑब्जर्वेशनल और एक्सपेरिमेंटल ये दो टाइप हो गए। अब ऑब्जर्वेशनल के दो सब टाइप हो गए, एक हो गया डेस्क्रिप्टिव और दूसरा हो गया एनाटॉमिकल, सॉरी एनालिटिकल। नाउ जो ये एनालिटिकल स्टडी है इसके अंदर फर्दर चार स्टडी होती है। जो एनालिटिकल स्टडी है उसमें फर्दर चार स्टडी होती है एनालिटिकल में, जिसमें कोहर्ट, केस स्टडी, इकोलॉजिकल और क्रॉस सेक्शनल होता है। Cohort, case study, cross sectional और इकोलॉजिकल, ये चारों किसके टाइप है? एनालिटिकल के। दो बड़े टाइप थे, ऑब्जर्वेशनल और एक्सपेरिमेंटल।
ऑब्जर्वेशन के दो टाइप थे, डेस्क्रिप्टिव और एनालिटिकल। और एनालिटिकल के चार टाइप है, कोहर्ट, केस कंट्रोल, इकोलॉजिकल और क्रॉस सेक्शनल। सवाल ने पूछा है ये जो एनालिटिकल स्टडी है इसमें पॉपुलेशन किसकी यूनिट होती है? इसका मतलब ये चारों ही एनालिटिकल स्टडी में आती है, इसमें पॉपुलेशन किसकी यूनिट है, ये क्वेश्चन ने पूछा है। कुछ लोगों ने आइडिया थोड़ा बहुत ठीक लगाया है, कई लोगों ने बहुत गलत जवाब भी दिया है। जिन लोगों ने यहाँ पे जवाब दिया है डी, वो बिल्कुल खोटा जवाब है, डी यहाँ पे करेक्ट आंसर नहीं है। कोहर्ट स्टडी इंडिविजुअल यूनिट होता है इस स्टडी में, कोहर्ट के अंदर, है ना। कुछ लोगों का जवाब सी है, वो भी खोटा जवाब है। केस कंट्रोल जो है वो भी इंडिविजुअल स्टडी है, और कुछ का जवाब ए है, ये भी खोटा जवाब है। तो ए, सी और डी तीनों ही खोटे जवाब है। The correct answer is very good. कुछ लोगों का जवाब बिल्कुल सही, B is the correct one, ecological. Ecological जो होती है वो पॉपुलेशन स्टडी है, यूनिट इसमें पॉपुलेशन है। बाकी तीनों ए, सी और डी जो है इसमें यूनिट जो है वो कौन है, इंडिविजुअल है। इसमें यूनिट कौन है, इंडिविजुअल है। जबकि इकोलॉजिकल के अंदर यूनिट कौन है, पॉपुलेशन। और यूनिट का ही पूछा है। चारों स्टडी एनालिटिकल स्टडी है। दो बड़े टाइप, ऑब्जर्वेशनल और एक्सपेरिमेंटल। ऑब्जर्वेशनल में दो टाइप, डेस्क्रिप्टिव और एनालिटिकल। और एनालिटिकल के अंदर चार type, cross sectional, ecological, case control और कोहर्ट। और इसमें इकोलॉजिकल जो है वो पॉपुलेशन यूनिट वाली स्टडी है और बाकी तीनों इंडिविजुअल यूनिट वाली स्टडी के अंदर आती है। जो एक्सपेरिमेंटल स्टडी है उस एक्सपेरिमेंटल के अंदर randomise control trial, field trial और कम्युनिटी ट्रायल होता है। रेंडोमाइज कंट्रोल ट्रायल के अंदर पेशेंट होता है यूनिट, फील्ड ट्रायल के अंदर हेल्दी पीपल यूनिट होता है और कम्युनिटी ट्रायल के अंदर कम्युनिटी यूनिट होती है, है ना। तो वो एक्सपेरिमेंटल के अंदर होता है, है ना। एक्सपेरिमेंटल में रेंडोमाइज जिसमें पेशेंट, इसके अलावा फील्ड ट्रायल जिसमें हेल्दी पीपल और इसके अलावा कम्युनिटी ट्रायल जिसके अंदर कम्युनिटी उसका यूनिट होता है। तो ये बातें आपको याद रखना है स्टडी के बारे में। एक क्वेश्चन यहां से बनेगा, ऑब्जर्वेशनल, एक्सपेरिमेंटल। ऑब्जर्वेशनल में डेस्क्रिप्टिव, एनालिटिकल। एनालिटिकल के अंदर cross sectional, ecological, case control और कोहर्ट। और इसके अलावा जो एक्सपेरिमेंटल है उसके अंदर तीन स्टडी, रेंडोमाइज्ड, फील्ड ट्रायल और कम्युनिटी ट्रायल। रेंडोमाइज में यूनिट है पेशेंट स्टडी का, फील्ड ट्रायल में हेल्दी पीपल और कम्युनिटी ट्रायल में कम्युनिटी स्टडी का यूनिट है। Father of evidence based medicine is, direct सवाल है, साइंटिस्ट के नाम से क्वेश्चन है। Father of evidence based medicine, EBM इसको शॉर्ट में लिखते हैं। सेकेट, डाविंसी, हिपोक्रेट्स, टॉलस्टॉय।
Father of evidence based medicine, EBM, evidence based medicine पूछा है, फादर ऑफ मेडिसिन नहीं पूछा है। अगर फादर ऑफ मेडिसिन होता तब हिपोक्रेट्स होता। जिन्होंने भी सी जवाब दे रहे हैं खोटा है। हिपोक्रेट्स जो है उसको क्या कहते हैं? Father of medicine, father of medicine. और यहाँ क्या पूछा है? Father of evidence based medicine, evidence based medicine. तो सी यहाँ पे गलत जवाब है, सी करेक्ट जवाब नहीं है। वेरी गुड, वेरी गुड, कुछ लोगों ने ठीक बोला, it's A, the correct answer is A. Father of evidence based medicine जो है ईबीएम है, इसके फादर किसको माना जाता है? David Sackett, David Sackett, David Sackett जो है वो father of evidence based medicine माना जाता है। ये, अ, फाउंडर है Oxford centre of evidence based medicine के फा-, फाउंडर माने जाते हैं। और इन्होंने दो बहुत खास बुक्स भी लिखी है, है ना। डेविड सैकेट जो है, जिनको father of evidence based medicine कहते हैं, इन्होंने दो खास बुक्स लिखी है। उन बुक्स के नाम है क्लिनिकल EPIDEMIOLOGY और दूसरी बुक्स का नाम है एविडेंस बेस्ड मेडिसिन। दो इन्होंने बुक्स लिखी है, एक क्लिनिकल EPIDEMIOLOGY और दूसरी evidence based medicine. David Sackett, father of evidence based medicine, ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। हिपोक्रेट्स जो है वो फादर है, फादर ऑफ मेडिसिन। ये दो क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, father of evidence based medicine और फादर ऑफ मेडिसिन। प्रिविलेंस, अगला है प्रिविलेंस जो है वो क्या होता है? Prevalence is a, what is prevalence? अगर मैं आपको पूछूँ क्या होता है prevalence, prevalence, prevalence rate, ratio, proportion, mean, चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। प्रिविलेंस एक्चुअली में ऐसे पूछा जाए कि प्रिविलेंस का मतलब क्या होता है, तो प्रिविलेंस हमेशा डिफाइन करता है ऑल करंट केसेस, है ना। प्रिविलेंस हमेशा किसको डिफाइन करता है? All current cases, current cases, all current cases, जिसमें ओल्ड प्लस न्यू दोनों शामिल होते हैं। प्रिविलेंस के अंदर ऑल करंट केसेज आते हैं, जिसमें ओल्ड भी आते हैं और न्यू भी आते हैं। जिस भी दिए हुए एक पॉइंट ऑफ टाइम के अंदर जितने भी पुराने और नए केस होते हैं उसको प्रिविलेंस बोलते हैं। तो ये रेट है, रेशियो है, प्रोपोर्शन है या मीन है, ये चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं कि प्रिविलेंस किसके अंदर काउंट होगा, रेट, रेशियो, प्रोपोर्शन और मीन्स। वेरी गुड, कुछ लोगों ने जवाब सही दिया लेकिन कुछ ज्यादातर लोगों ने खोटा जवाब दिया है। जिन्होंने भी ए जवाब दिया है ये बिल्कुल गलत है। प्रिविलेंस कभी भी रेट में काउंट नहीं करते हैं और रेशियो में काउंट नहीं करते हैं। प्रिविलेंस में रेट और रेशियो ये गलत जवाब है, इसमें काउंट नहीं करते हैं। प्रिविलेंस जो होता है वो हमेशा परसेंटेज के अंदर होता है। परसेंटेज को प्रोपोर्शन कहते हैं, है ना। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा? सी, मीन तो है ही नहीं, तो प्रोपोर्शन के अंदर होगा ये। प्रोपोर्शन जो होता है वो परसेंटेज वैल्यू होती है। मतलब हम जब प्रिविलेंस निकालते हैं तो जितने भी नंबर ऑफ करंट केसेज होते हैं डिजीज के उस पर्टिकुलर टाइम में, उसको डिवाइड करते हैं हम टोटल पॉपुलेशन का उस समय, और उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दो। जितने भी करंट केस है उसको डिवाइड कर दो टोटल पॉपुलेशन से और उसको मल्टीप्लाई कर दो 100 से। और जब भी किसी चीज को 100 से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो प्रोपोर्शन के अंदर आती है, परसेंटेज वैल्यू के अंदर आती है। जैसे अगर अपने को पूछे कि क्या प्रिविलेंस है इन्फेक्शियस डिजीज की इंडिया में, ट्यूबरकुलोसिस का क्या प्रिविलेंस है, तो ट्यूबरकुलोसिस का प्रिविलेंस कैसे निकालेंगे हम? टोटल करंट केस बटा टोटल पॉपुलेशन और उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दो, तो लगभग 40% प्रिविलेंस है इंडिया के अंदर ट्यूबरकुलोसिस का, है ना। ये 2011 की स्टडी कहती है। और इसके अलावा एचआईवी इन्फेक्शन का प्रिविलेंस पूछे तो लगभग इंडिया के अंदर इसका 0.27% प्रिविलेंस है। कैसे निकालते हैं? टोटल करंट केस जिसमें ओल्ड और न्यू सारे मिलाए हुए, उस पर आज अगर चेक कर रहे हैं तो टोटल पुराने वाले नए वाले सारे केस बट्टा उसको टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड करते 100 से मल्टीप्लाई कर दो, प्रोपोर्शनल वैल्यू आ जाएगी और इसी को हम क्या बोलते हैं? प्रिविलेंस। तो ये प्रिविलेंस की डेफिनेशन है और इसको हमेशा प्रोपोर्शन के अंदर लिखते हैं और सारे केस इंक्लूड है ओल्ड और न्यू प्रिविलेंस के अंदर, ये बात आपको याद रखना है। The following is true about prevalence and incidence. अब दूसरी बात क्या होती है? इंसिडेंस। एक है प्रिविलेंस और दूसरी है इंसिडेंस, और इसके बारे में निम्न में से कौन सी बात सही है ऐसा पूछा है। Both are rate, prevalence is a rate but incidence is not, incidence is a rate but prevalence is not, both are not rates. दोनों ही रेट है। एक ऑप्शन कह रहा है, एक में कह रहा है प्रिविलेंस तो रेट है इंसिडेंस नहीं है, एक में कह रहा है इंसिडेंस तो रेट है प्रिविलेंस नहीं है, एक में बोल रहा है दोनों ही रेट नहीं है। तो देखिएगा प्रिविलेंस तो हमने बोल दिया ओल्ड प्लस न्यू, इंसिडेंस जो होते हैं वो होता है न्यू, सारे न्यू कैसे जो होते हैं, नए केस जो होते हैं उसको इंसिडेंस कहते हैं, और नए और पुराने को मिला के उसको प्रिविलेंस कहते हैं। और प्रिविलेंस जो है उसको मेजर किया, उसका न्यूमरेटर जो था उसको मेजर किया हमने प्रोपोर्शन के अंदर, है ना, जो भी न्यूमरेटर है मतलब जो नए केस और पुराने केस है बटा टोटल पॉपुलेशन इनटू हमने उसको कर दिया 100 से मल्टीप्लाई, है ना। तो जो भी न्यूमरेटर था उसमें उसको मल्टीप्लाई करते हैं 100 से, तब प्रोपोर्शन वैल्यू आती है। लेकिन जो इंसिडेंस है उनको हम कैसे मेजर करेंगे? सारे न्यू केस को इंसिडेंस कहते हैं, और इंसिडेंस हमेशा किसमें मेजर होता है? इंसिडेंस हमेशा मेजर होता है रेट में। इंसिडेंस हमेशा किसमें मेजर होता है? रेट में।
रेट कैसे निकालते हैं? रेट हमेशा निकालते हैं जो भी न्यूमरेटर है, मतलब जो भी नए केस है बटा जो भी पर्टिकुलर पॉपुलेशन है उनको उसको हम मल्टीप्लाई करते हैं या तो हजार से या दस हजार से या एक लाख से। जब हम मल्टीप्लाई हंड्रेड से करते हैं तब तो प्रोपोर्शन वैल्यू आती है, जब हम उसको थाउजेंड, टेन थाउजेंड या वन लाख से करते हैं तब रेट आती है। तो इंसिडेंस हमेशा रेट में होता है। तो एक ऑप्शन कह रहा है कि दोनों ही रेट है इसलिए गलत है क्योंकि दोनों रेट में नहीं है। हमने बोला कि इंसिडेंस जो है उसको तो हम रेट में काउंट करते हैं और प्रिविलेंस जो होता है उसको हम प्रोपोर्शन के अंदर काउंट करते हैं। एक बोल रहा है कि बोथ आर नॉट रेट, तो इंसिडेंस रेट है इसलिए ये भी खोटा हो गया। जिन्होंने भी ए या डी जवाब दिया वो खोटा जवाब है। कुछ लोगों ने जवाब जो है यहाँ पे दिया है बी, जिसमें लिखा हुआ है प्रिविलेंस इज ए रेट, तो प्रिविलेंस रेट है ही नहीं, रेट कौन है? इंसिडेंस है। प्रिविलेंस तो क्या है? प्रोपोर्शन है। तो सी आंसर बिल्कुल करेक्ट है कि incidence is a rate but prevalence is not, because prevalence is proportion. Prevalence किसमें काउंट करते हैं? प्रोपोर्शन के अंदर। इस क्यों करते हैं? क्योंकि इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके निकाला जाता है। तो प्रिविलेंस तो क्या होता है? प्रोपोर्शन, और इंसिडेंस क्या होती है? रेट। तो incidence is a rate but prevalence is not a rate, it's proportion. A B और डी जो है वो गलत जवाब है। सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है कि इंसिडेंस रेट होती है लेकिन प्रिविलेंस रेट नहीं होती है। दोनों टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रिविलेंस का मतलब और इंसिडेंस का मतलब क्लियर रखिएगा। प्रिविलेंस जो होता है वो ओल्ड और न्यू दोनों मिला के, इंसिडेंस जो होते हैं वो सारे न्यू केसेज है, और प्रिविलेंस जो ओल्ड और न्यू दोनों को मिला के है उसको प्रोपोर्शन के अंदर निकाला जाता है, परसेंटेज वैल्यू हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके। और रेट को निकालने के लिए हजार, दस हजार और एक लाख, ये इसका मल्टीप्लीकेशन होता है, है ना। तो ये दोनों अलग अलग है और दोनों का जो है उसको लिखने का तरीका, प्रोपोर्शन और रेट, ये दो अलग अलग चीजें हैं, दोनों को अलग अलग सेपरेटली याद रखिएगा। So incidence is a rate, prevalence is a proportion. WHO was stabilize on, WHO कब स्टेबलाइज हुआ? व्हेन इट इज स्टेबलाइज। बहुत बढ़िया, आप सब लोग बिल्कुल सही तरीके से जवाब दे रहे हैं बिना ऑप्शन के। इसको बोलते हैं कॉन्फिडेंस। जब हमें पता होता है ना तब हम बहुत कॉन्फिडेंट होते हैं और हमें ऑप्शन ही नहीं चाहिए, है ना। सात अप्रैल, सात अप्रैल मतलब 1948, 48, ये सब आपके जवाब है और आप बिल्कुल सही है डायरेक्शन में। चौदह अप्रैल गलत है, सेवन अप्रैल 1948, सेवन अप्रैल 1960 और सेवन अप्रैल 1947। तो डब्ल्यू एच ओ का एस्टेब्लिशमेंट जो है वो सात अप्रैल 1948 के अंदर हुआ था। और ये सात अप्रैल और किस बात के लिए फेमस है? बिल्कुल सब लोगों का जवाब सही है, बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आप सब लोग धन्यवाद के पात्र। सात अप्रैल और किस नाम से फेमस है? डब्ल्यू एच ओ का एस्टेब्लिशमेंट तो हुआ था, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है डब्ल्यू एच ओ का? Where is the headquarter of W H O?
Headquarter of WHO, बहुत अच्छे, जिनेवा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है जिनेवा। और 7 अप्रैल को हम और किस, किस रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं? 7 अप्रैल। और डब्ल्यू एच ओ का एस्टेब्लिशमेंट तो है ही 7 अप्रैल को, वेरी गुड। इस दिन हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? वर्ल्ड हेल्थ डे। क्या सेलिब्रेट करते हैं? वर्ल्ड हेल्थ डे, है ना, 7 अप्रैल वर्ल्ड हेल्थ डे, ये 7 अप्रैल को सेलिब्रेट करते हैं। डब्ल्यू एच ओ का एस्टेब्लिशमेंट भी हुआ था 7 अप्रैल को 1948 के अंदर। On which day International AIDS Day is celebrated? International AIDS Day कब सेलिब्रेट किया जाता है? इंटरनेशनल एड्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, कौन सी तारीख को? फर्स्ट में, बहुत बढ़िया, सब लोगों ने बिना ऑप्शन के जवाब दिया है और बहुत ही शानदार जवाब दिया है। इट्स फर्स्ट दिसंबर, 1 दिसंबर को World AIDS Day, International AIDS Day celebrate किया जाता है। ये बात बिल्कुल सही है, आप लोगों का जवाब बिल्कुल सही। फर्स्ट दिसंबर को World AIDS Day, International AIDS Day. देखिएगा, जितने भी ये जो सन है, जितने भी डेट्स है, वहां से भी क्वेश्चन बनेंगे, डेट्स को भी याद रखना पड़ेगा। कुछ चीजें यहाँ पे बहुत समझने वाली है, कुछ चीजें ट्रिकी है, कुछ चीजों को आपको वहां पे जो है थोड़ा प्रैक्टिस करके उसको रिमेम्बर रखना पड़ेगा। ये भी बात इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम में। तो फर्स्ट दिसंबर यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, वर्ल्ड या International AIDS Day. Incidence rate refers to, अभी हमने इंसिडेंस और प्रिविलेंस दोनों के बारे में पढ़ा। Incidence rate refers to only old cases, both old and new, only new cases, none of the above. दोनों के बारे में हमने डिटेल से पढ़ा, दोनों के बारे में हमने जो है कंपैरिजन भी पढ़ा है, तो यहाँ पे जवाब देना आपके लिए आसान होगा। हमने यहाँ पे सवाल किसके बारे में पूछा है? इंसिडेंस रेट के बारे में। इंसिडेंस को हमने बोला रेट में लिखते हैं, प्रिविलेंस को हमेशा प्रोपोर्शन के अंदर लिखता है, P for prevalence, P for proportion, PP और इंसिडेंस रेट, ठीक है, दोनों अलग अलग याद रखना। वेरी गुड, मैक्सिमम लोगों ने करेक्ट जवाब दिया है, इसका मतलब कि आप बिल्कुल सही तरीके से लर्न कर रहे हो और कंटिन्यूटी आपको लर्न करवा रही है। इंसिडेंस रेट जो है वो रेफर्स करती है सारे के सारे नए केसेज, सारे नए केसेज, ओनली न्यू केसेज, जितने भी न्यू केसेज है वो सारे के सारे इंसिडेंस में आते हैं। और ओल्ड और न्यू दोनों को अगर अपन मिला दें तो उसको हम क्या बोलते हैं? प्रिविलेंस। क्या बोलते हैं? प्रिविलेंस। और प्रिविलेंस जो होता है उसको किसमें डिनोट करते हैं? प्रोपोर्शन के अंदर, 100 से मल्टीप्लाई करके परसेंटेज वैल्यू के अंदर। तो ओल्ड और न्यू मिला के होता है प्रिविलेंस। और अगर आपको पूछे इंसिडेंस तो वो सारे के सारे क्या होते हैं? ओनली न्यू केसेस। तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ओनली न्यू केसेस जो है वो किसके अंदर काउंट होंगे? इंसिडेंस रेट के अंदर। इसको रेट से लिखते हैं, प्रिविलेंस को प्रोपोर्शन के द्वारा यहाँ पे लिखा जाता है।
Attack rate is, hope so आप एंजॉय कर रहे हैं और बहुत अच्छे से आप कोऑपरेट कर रहे हैं और अपना आंसर जरूर पुट करें। चैनल को लाइक और शेयर कर दें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक बटन को प्रेस करना ना भूलें। अटैक रेट यहाँ पे पूछा है, what is attack rate? Attack rate क्या है? Incidence of the disease, prevalence of the disease, killing power of the disease, incubation period of the disease. Attack rate क्या है? What is attack rate? Attack rate क्या है? Incidence of disease, prevalence of the disease, killing power of the disease, incubation period of the disease. Any idea? कुछ लोगों ने जवाब लिखा है प्रिविलेंस ऑफ द डिजीज, जो कि खोटा जवाब है। बी बिल्कुल गलत जवाब है। It's not a prevalence of disease. Rate और अटैक, अटैक रेट समझ पा रहे हो? Incidence rate, incidence attack, attack मतलब अटैक हुआ, कोई अटैक होता है तो हाथों हाथ ही होता ना, तो हाथों हाथ को न्यू केसेज कहते हैं, तो अटैक रेट भी न्यू केसेज ही है। और न्यू केसेज को हमने क्या बोला? इंसिडेंस रेट। और ए, कुछ लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, यहाँ पे करेक्ट जवाब ए है। कौन सा है? ए है। और ए क्या है? ए है इंसिडेंस ऑफ द डिजीज, और इंसिडेंस ऑफ द डिजीज मतलब न्यू केसेज। तो अटैक रेट जो होती है वो इंसिडेंस ऑफ द डिजीज होता है, जिसमें सारे के सारे न्यू केसेज होते हैं। इंसिडेंस ऑफ द डिजीज में न्यू केस होते हैं, और इंसिडेंस ऑफ डिजीज, इंसिडेंस और अटैक रेट एक ही माना जाता है। प्रिविलेंस जो है ओल्ड और न्यू दोनों होते हैं। किलिंग पावर यहाँ पे आंसर नहीं है, और इंक्यूबेशन पीरियड जो है उसको अटैक रेट नहीं बोला जाता। इंक्यूबेशन पीरियड का मतलब होता है कि entry of the micro organism in the host body, है ना। What is incubation period, have you know? पता है आपको इंक्यूबेशन पीरियड? बहुत बढ़िया, कई लोगों ने को पता भी है यहाँ पे कि इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है। Entry of the micro organism into the host body, यहां से इसकी शुरुआत होती है, और shows clinical sign and symptom, वहां पे ये खत्म होता है। तो एंट्री से लेके first clinical sign and symptom जब तक शो नहीं करता तब तक के जो टाइम पीरियड होते हैं इंडिविजुअल में उसको इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं। हर एक कम्युनिकेबल डिजीज का अपना अपना इंक्यूबेशन पीरियड वहां पे होता है, जिसको हम डिटेल से पढ़ेंगे। Bhopal gas tragedy is an example of, Bhopal gas जो ट्रेजेडी हुई थी वो किसका एग्जाम्पल है? किसका एग्जाम्पल है? Point source epidemic, continuous epidemic, propagated epidemic, slow epidemic. चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। सवाल ने पूछा है जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुआ था वो भोपाल गैस ट्रेजेडी जो है वो किस तरीके का एग्जाम्पल है? पॉइंट सोर्स, कंटिन्यूअस, प्रोपोगेटेड और स्लो एपिडेमिक। ये डिफरेंट टाइप की एपिडेमिक के टाइप है यहाँ पे। आई होप सो कि आप इसका जवाब अगर जानते हैं। किसी भी एक पर्टिकुलर एरिया से, किसी भी एक पर्टिकुलर एरिया पे पर्टिकुलर जगह के लोगों के अंदर किसी एक पर्टिकुलर इंसिडेंस की वजह से होने वाला जो एपिडेमिक होता है, है ना, पर्टिकुलर इंसिडेंस की वजह से एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर उस तरीके का इंसिडेंस अगर होता है तो इस इंसिडेंस को हम क्या बोलते हैं? पॉइंट सोर्स एपिडेमिक। क्या बोलते हैं? पॉइंट सोर्स एपिडेमिक। तो Bhopal gas tragedy is an example of point source epidemic. A यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा। जिन लोगों ने बी और सी और डी जवाब दिया वो खोटा जवाब है। ए जिन्होंने जवाब दिया वो सही है और जिन्होंने नहीं दिया वो अभी दे दें और अपने आप को सही कर लें, क्योंकि सिंगल एक्सपोजर जब होता है तो उसको पॉइंट सोर्स एपिडेमिक ही बोला जाता है। सिंगल एक्सपोजर हुआ है ना, शार्पली एकदम राइज हुआ और शार्पली केसेज के नंबर एकदम कम हो जाते हैं, इसको पॉइंट सोर्स एपिडेमिक कहते हैं। सिंगल एक्सपोजर होता है, है ना। जैसे बहुत सारी चीजें होती है, हमें हमने कोई अबनॉर्मल खाना खाया, फूड पॉइजनिंग हो गई, इसको पॉइंट सोर्स एपिडेमिक कहते हैं, है ना। फूड पॉइजनिंग, या हमें मीजल्स हुआ या चिकन पॉक्स हुआ या कोलेरा होता है, है ना। तो इस तरह के जो एग्जाम्पल होते हैं उसमें एक सिंगल एक्सपोजर होता है और एकदम अचानक से ही केस बढ़ जाते हैं और अचानक से ही उनके नंबर जो है फॉल डाउन हो जाते हैं, है ना। तो इसको पॉइंट सोर्स एपिडेमिक कहते हैं। तो पॉइंट सोर्स एपिडेमिक यहाँ पे क्वेश्चन ने यही पूछा था, भोपाल गैस ट्रेजेडी किसका एग्जाम्पल है? पॉइंट सोर्स एपिडेमिक, है ना। कंटिन्यूअस और रिपीटेड एक्सपोजर जो होता है, कंटिन्यूअस जो एक्सपोजर है, बी ऑप्शन में लिखा हुआ है कंटिन्यूअस एपिडेमिक। कंटिन्यूअस एपिडेमिक जो है उसमें केस जो है वो शार्पली एकदम राइज होते हैं। इसमें सोर्स जो होता है वो कॉमन सोर्स होता है, सिंगल एक्सपोजर नहीं होके कॉमन सोर्स होता है। और यहाँ पे जितने भी, जैसे मान लो गांव के अंदर एक कुआं है और कुआं जो है वो कंटामिनेटेड हो गया और उस कुएं की वजह से सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है, ये एक अलग तरीके का एक्सपोजर है, है ना। जहां पे जो केस है वो शार्पली राइज होते हैं नंबर ऑफ केसेज, है ना, और डिजीज जो है उसका एकदम आउटब्रेक होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक ऑप्शन यहाँ पे लिखा प्रोपोगेटेड एपिडेमिक, सी ऑप्शन के अंदर। तो प्रोपोगेटेड जो है उसमें ग्रेजुअली राइज होते हैं केस और ग्रेजुअली उनका धीरे धीरे फॉल होता है, धीरे धीरे वो बढ़ते हैं, धीरे धीरे वो फॉल होते हैं। पर्सन टू पर्सन उस बीमारी का ट्रांसमिशन होता है, धीरे धीरे उसमें हर्ड इम्यूनिटी बन जाती है, है ना। जैसे होती है ना एचआईवी या ट्यूबरकुलोसिस, ऐसी बीमारी है जो एकदम ऐसे नहीं कि ओ टीबी टीबी होगी एक ही दिन में टीबी, ऐसे एक दिन में टीबी नहीं होता है। तो टीबी जो है वो slowly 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 gradually होता है। एक दिन में भोपाल गैस ट्रेजेडी हो सकता है, मीजल्स हो सकता है, चिकन पॉक्स हो सकता है, सब लोगों में हो सकता है। तो पॉइंट सोर्स एपिडेमिक का मतलब आप समझ पाए होंगे कि सिंगल शार्प एक्सपोजर, सिंगल एक्सपोजर है ना, कॉमन सोर्स होता है और बीमारी होती है उसको कंटिन्यूअस एपिडेमिक। सोर्स कॉमन है, कुआं गंदा था, सारे गांव के लोग बीमार हो गए, कॉमन सोर्स था सबका, है ना। प्रोपोगेटेड एपिडेमिक का मतलब हमने पढ़ा कि ग्रेजुअली और स्लोली चीजों का जो है राइज अप होना, है ना, स्लो एपिडेमिक नहीं होता है। ये तीन एपिडेमिक होती है, पॉइंट सोर्स, कंटिन्यूअस और प्रोपोगेटेड, ये याद रखना। यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा ए।
Infectious transmitted to man from vertebrate animal are known as. Man से वर्टिब्री एनिमल के अंदर अगर कोई इंफेक्शन ट्रांसमिटेड होता है तो उसको किस नाम से जाना जाता है? मैन से वर्टिब्री के अंदर अगर कोई इंफेक्शन ट्रांसमिट होता है तो उसको किस नाम से जानते हैं? एक्सोटिक एंथ्रोपोजूनेसिस, जुन एंथ्रोपोनोसिस, एपिजूटिक। थोड़े नाम बड़े हैं, अबनॉर्मल टाइप के भी लगते हैं, लेकिन मतलब बड़ा खतरनाक है और हमें एक नंबर देके जाने वाले हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो हमारे लिए कोई भी चीज बुरी या भली नहीं होती है, हमारे लिए कोई भी चीज अच्छी वो होती है जो हमें क्या देके जाए, नंबर देके जाए। सवाल ने पूछा है मैन जो इंफेक्शन है वो ट्रांसमिट होता है मैन के अंदर फ्रॉम एनिमल, मतलब एनिमल से मैन, एनिमल से कोई इंफेक्शन मैन को होता है उसको क्या बोला जाता है? बहुत बढ़िया, कुछ लोगों ने इसको बिल्कुल सही पकड़े हैं। मैन को होता है एनिमल से, तो यहाँ पे दो, दो वर्ड आपको ढूंढने हैं, देखिएगा, एक वर्ड है जूनो, एक वर्ड है anthro. Zoono word for animal, anthro word for man, है कि नहीं है? Zoono word for animal, anthro word for man. तो मैन को एनिमल से एंथ्रोपोजूनोसिस, मैन को एनिमल से मतलब एनिमल टू मैन, इसको बोलते हैं एंथ्रोपोजूनोसिस। तो यहाँ पे बिल्कुल कुछ लोगों ने सही पहचाना है, कुछ लोगों ने गलत भी। सी खोटा जवाब है, बी सही जवाब है। ए और डी तो होगा ही नहीं, लेकिन बी और सी में कंफ्यूजन यहाँ चल रहा है, तो बी करेक्ट आंसर है एंथ्रोपोजूनोसिस, एनिमल से किसी भी इंफेक्शन का मैन को होना। और अगर मैन से कोई इंफेक्शन एनिमल को हो जाए उसको जू एंथ्रोपोनोसिस कहते हैं। अगर कोई इंफेक्शन मैन से किसको हो जाए, एनिमल को हो जाए, तो ये हो जाएगा जू एंथ्रोपोनोसिस। और अगर कोई इंफेक्शन एनिमल से मैन को हो जाए तो उसको क्या बोलते हैं, एंथ्रोपोजूनोसिस। दो टर्म है यहाँ पे, एंथ्रोपोजूनोसिस इंफेक्शन जो ट्रांसमिट होता है animal that is zoo to man, तो एनिमल से मैन में होता है तब एंथ्रोपोजूनोसिस। जैसे रेबीज है, प्लेग है, एंथ्रेक्स है, ये एनिमल जू से मैन एंथ्रो, तो एंथ्रो पहले है जू बाद में, ये तो इसको होता है और किससे होता है, इससे होता है, एनिमल से मैन, एनिमल से मैन। और दूसरा वर्ड है यहाँ पे जू एंथ्रोपोनोसिस, इंफेक्शन ट्रांसमिट होता है मैन से एनिमल, मैन से एनिमल, ये मैन है और इससे एनिमल, मैन से एनिमल, जू एंथ्रोपोनोसिस। जैसे ह्यूमन टीबी जो है वो कैटल के अंदर हो जाना, ये जू एंथ्रोपोनोसिस कहते हैं। तो एंथ्रोपोजूनोसिस और जू एंथ्रोपोनोसिस दो टर्म यहाँ पे आपको याद रखना है, दोनों में से कोई भी एक क्वेश्चन बन सकता है। दोनों टर्म है, बहुत सिंपल है, मैन टू एनिमल और animal to man. Rabies example है, ह्यूमन टीबी एग्जाम्पल है। रेबीज का, अ, कुत्ते से, डॉग के बाइट से मैन में हो जाना, और ह्यूमन टीबी जो होती है ह्यूमन बीइंग से कैटल को हो जाना।
Endemic disease means that a disease, endemic disease का क्या मतलब होता है? Occur clearly in excess of normal expectancy, is constantly present in given population group, exhibits seasonal pattern, is prevalent among animals. What is epidemic? Question ने पूछा है what is endemic, sorry what is endemic disease. Endemic disease का पूछा है, एंडेमिक डिजीज क्या होता है? तो एंडेमिक डिजीज जो है उसका मतलब यहाँ पे पूछा है। फटाफट से जवाब लिखिएगा। बहुत बढ़िया, कई सारे लोगों ने बिल्कुल करेक्ट पहचाना है कि साहब एंडेमिक का मतलब constant presence of a disease और infectious agent in a defined geographical area. किसी भी डिफाइंड जियोग्राफिकल एरिया के अंदर कॉन्स्टेंटली किसी भी बीमारी का प्रेजेंट होना एंडेमिक कहलाता है। और ये लाइन लिखी हुई है बिल्कुल सही बी में, is constantly present in given population group. किसी भी गिवन पॉपुलेशन ग्रुप के अंदर किसी बीमारी का कॉन्स्टेंटली लगातार प्रेजेंट होना क्या कहलाता है? एंडेमिक। बहुत क्लियर टर्म है endemic, constantly presence of a disease और infectious agent in a defined geographical area. एक वर्ड होता है पेंडेमिक, एक होता है स्पोरेडिक, एक होता है एपिडेमिक, है ना। तो एंडेमिक वर्ड का मतलब कॉन्स्टेंटली प्रेजेंट, पेंडेमिक वर्ड का मतलब कोई भी एपिडेमिक, एपिडेमिक का मतलब है सडन कोई भी बीमारी का अराइज होना। कोई भी एपिडेमिक जो यूजुअली अगर लार्ज पॉपुलेशन को, पूरे यूनिवर्स को अफेक्ट करती है उसको पेंडेमिक कहते हैं। तो एपिडेमिक का मतलब होता है सडन आउटब्रेक, एंडेमिक का मतलब होता है कॉन्स्टेंटली प्रेजेंट, और एपिडेमिक जब पूरे वर्ल्ड में इन्वॉल्व हो जाए तो उसको बोल देते हैं पेंडेमिक। ये तीन टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ये याद रखना अभी तो अपने को एंडेमिक, और एंडेमिक का मतलब होता है कॉन्स्टेंटली प्रेजेंट। एचआईवी जो केसेज है वो रिपोर्ट हुए सारे वर्ल्ड के अंदर। तो हमने बोला जब बीमारी एपिडेमिक पूरे वर्ल्ड को अफेक्ट कर देती है तो उसको पेंडेमिक बोलते हैं। जब एपिडेमिक पूरे वर्ल्ड को, किसी पर्टिकुलर एरिया में सडन अगर कोई बीमारी आउटब्रेक होती है उसको एपिडेमिक कहते हैं। एंडेमिक तो क्या था, कॉन्स्टेंटली प्रेजेंस थी, अभी हमने पढ़ा। एपिडेमिक का सडन आउटब्रेक किसी पर्टिकुलर एरिया में, और ये बीमारी अगर पूरे वर्ल्ड को अफेक्ट कर दे, ऑल ओवर द वर्ल्ड, जैसे कोरोना अभी ऑल ओवर वर्ल्ड को अफेक्ट कर रहा है, इसको क्या बोलते हैं, पेंडेमिक। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा, पेंडेमिक। जब बीमारी ऑल ओवर द वर्ल्ड को अफेक्ट करती है तो वो पेंडेमिक बन जाती है। कोविड नाइनटीन एक पेंडेमिक डिजीज होगी, इसका एग्जांपल हो गया कोविड नाइनटीन, और ये एक पेंडेमिक डिजीज हो गई, पूरे वर्ल्ड को अफेक्ट कर रही है, pandemic. Occurrence of a disease in a haphazard and irregular pattern. Now ना तो इसने ये बोला कि किसी बीमारी का सडन अराइज हुआ है, ना इसने बोला होल वर्ल्ड अफेक्ट हुआ है, ना इसने बोला किसी पर्टिकुलर कॉन्स्टेंटली प्रेजेंट है एक जियोग्राफिकल एरिया में। इसका मतलब ना तो ये एपिडेमिक है, ना ये पेंडेमिक है, ना ये एंडेमिक है।
तो ये क्या है? तो ये अगला ही है जो इंपॉर्टेंट है, और वो क्या है? Scattered about, endemic, epidemic, sporadic और पेंडेमिक। तो अगर बहुत बढ़िया, अगर अगर ये बीमारी एंडेमिक होती तो कॉन्स्टेंटली वर्ल्ड होता, जो नहीं है। एपिडेमिक होती तो सडन आउटब्रेक होता, और पूरे वर्ल्ड में फैल जाती तो ऑल ओवर द वर्ल्ड होता। इसका मतलब ए, बी और डी जवाब जो अगर आप देंगे तो वो क्या बन जाएगा? खोटा बन जाएगा, क्योंकि ये तीनों ही जवाब नहीं है। इसका करेक्ट आंसर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, maximum people are correct, C is the correct one, बहुत ही शानदार है ना, करेक्ट आंसर है सी। ये जो केस होते हैं वो वाइडली सेपरेटेड होते हैं स्पेस और टाइम के बीच में, और बहुत कम कनेक्शन होता है इनका एक दूसरे से केसेज का, और ये एक दूसरे से क्या रहते हैं, इरेगुलर पैटर्न के अंदर रहते हैं। कोई भी रिकॉग्नाइज सोर्स हमें पता नहीं चलता। इस तरह का बीमारी का पैटर्न जो होता है वो स्पोरेडेमिक कहलाता है, है ना। कोई भी रिकॉग्नाइज सोर्स का पता नहीं है, हेपाजर्ड पैटर्न के अंदर है बीमारी, इरेगुलर इसका पैटर्न है, उस तरीके को हम बोलते हैं स्पोरेडिक। तो एक वर्ड होता है एंडेमिक, एक होता है एपिडेमिक, एक होता है पेंडेमिक, एक होता है स्पोरेडिक। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है सी, दैट इज स्पोरेडिक। चारों ही टर्म याद रखना है, घुमा घुमा के पूछा जाता है और आप घूमना मत, सही जवाब देना, कंसेप्ट को पकड़ के रखिएगा, एक बार बना दोगे जिंदगी भर के लिए याद रहेगा। कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है और कंसेप्ट बना के जवाब देना शुरू करोगे उस दिन जवाब जो है वो सही होने शुरू हो जाता है। जब जवाब सही होते हैं तो सिलेक्शन होने शुरू हो जाते हैं। हमें मतलब सिलेक्शन से है, सही जवाब से। और होप सो कि आप इस तरीके की स्टडी, इस तरीके की वीडियो का आनंद उठा के अपने आप को मजबूत बना रहे हैं, अपने आप को कॉन्फिडेंट बना रहे हैं, ताकि आप COMMUNITY HEALTH OFFICER EXAM और इस तरह के बहुत सारे एग्जाम को आराम से करेक्ट कर पाए, है ना। तो होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए। कुछ लोग बोल रहे हैं वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलता, तो बेल बटन होता है उसके अंदर, सब्सक्राइब करने के बाद में नीचे बेल बटन आता है, उसको अगर आप प्रेस करेंगे तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा, नहीं तो आपको नहीं मिलेगा, तो वो तो आपको प्रेस करना पड़ेगा। और इसके अलावा एक और काम जरूर करिएगा, इस चैनल उस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी उठाए, क्योंकि भगवान कृष्ण ने कहा था कि सारथी बने स्वार्थी ना बने। तो अगर अपन वीडियो को देख के बैठ जाते हैं तो ये तो हमारा स्वार्थी बनना हो गया, लेकिन आप अगर सारथी बनना चाहते हैं, सारथी मतलब अगर आप हेल्प करना चाहते हैं किसी की और बिना, बिना स्वार्थ की हेल्प करना चाहते हैं, तो एक तरीका है ये जिससे आप मैक्सिमम लोगों की मदद कर सकते हो, है ना। सोशल मीडिया एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, हम जैसा समझ पा रहे हैं, और इससे कई सारे लोगों का हम यहाँ पे, अ, बहुत अच्छे से मदद कर सकते हैं। तो करके देखिएगा, आपको बिल्कुल अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं दोबारा एक नए वीडियो नई एनर्जी के साथ में विद सम नए ट्रिकी एंड, अ, कंसेप्चुअल क्वेश्चन। अ, तब तक के लिए आप सारे ही लोग जो है अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखें और एक बेहतरीन भविष्य के निर्माण के अंदर लगे हुए रहें। जय हिंद, जय भारत।